हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे पालक, आलू और मटर की सब्ज़ी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और हेल्दी तो ये बहुत ही ज़्यादा है, क्योंकि पालक में होती है ढेर सारी आयरन। अभी तो बहुत सारे पालक आ रहे हैं मार्केट में और यहाँ पर मैंने 500 ग्राम जितना पालक लिया है, इसे अच्छे से मैंने साफ़ कर लिया है। इसे भी छील करके मैंने काट करके रख लिया है। थोड़े से बड़े बड़े साइज़ में मैंने इसे काटा है। एक बड़ा प्याज है यहाँ पर, चार hari mirch है और सात आठ कली लहसुन की है, जिसे मैंने बारीक बारीक काट लिया है। तीन बड़े देसी tamatar है, इन्हें भी मैंने बारीक काट के रखा हुआ है। पालक को हमने धो करके काट लिया है। अब एक कढ़ाई में मैंने यहाँ पर दो बड़े चम्मच तेल डाला है। जैसे ही तेल गर्म हो जाए उसमें हम एक चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा भून जाए उसके बाद हम इसमें लहसुन डालेंगे कटी हुई, hari mirch, कटे हुए प्याज इसी में डाल देंगे। प्याज जैसे ही हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाए इसमें हम कटे हुए आलू डालेंगे। मिक्स कर लेंगे इसे और दो मिनट के लिए ढक करके इसे पका लेंगे। दो मिनट हो गई है, चेक कर लेते हैं अब इसे। इसमें हम एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच dhaniya पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर है। मसाले और आलू को अच्छे से हमें भूनना है दो से तीन मिनट के लिए। अब इसी में हम कटे हुए tamatar डाल देंगे, मिक्स कर लेंगे और इसी के ऊपर में पालक भी डाल देंगे हम और ढक करके छोड़ देंगे। मिक्स नहीं करना है अभी हमें। दो तीन मिनट के बाद हम वापस से चेक कर लेंगे और अब इसमें चम्मच चला लेंगे। तो देखिए पालक ने बहुत सारा पानी छोड़ दिया है। अगर हम तुरंत चम्मच चला देते ना तो ये tamatar जो है वो ऊपर आ जाती, अच्छे से गल नहीं पाती है tamatar, इसीलिए हमने tamatar को नीचे ही रखा था। और जैसे ही पालक ने अपना पानी छोड़ा उसके साथ में मिल कर के tamatar और भी अच्छे से पक जाती है जल्दी से। और इसी में आधा कटोरी जितनी हम मटर डाल देंगे। ढक कर के इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कि palak matar आलू जो है अच्छे से पक ना जाए। तो लगभग चार से पाँच मिनट के लिए हमें इसे पकाना है। बीच बीच में आप चेक करते रहिए इसे। और ये अच्छे से पक भी चुकी है मटर और पालक जो है। तो यहीं पर अब हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अगर हम पहले ही नमक डाल देते ना तो आलू सारा नमक ऑब्जर्व कर लेती है, इसलिए हमने थोड़ा लेट से नमक डाला है। तो लगभग चार पाँच मिनट में मैंने इसे और पका लिया है और हमारी सब्ज़ी बन करके तैयार है। बहुत ही स्वादिष्ट लगती है ये वाली सब्ज़ी, तो आप बना करके देखिए। आपको अगर रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।